हालो फेंट्स तुकत एक फॉट्स आप सभी का हमारी यूट्व शानल में और दोस्तों आग हम बात कर रहें के विस्के जो है आपका पीजिटी ठीक है पीजिटी हो गया आपका प्यार्टी हो गया और आपका टीजिटी ठीक है इन तीनों एक्सपेक्टेड कटफ 1223 का क्या रहने वाला है उसके बारे में आप बात करेंगे साथी साथ आपको प्रिवेसर की क्या कटफ थी उसकी भी आपकी कंपारजन करका वो बताया जाएगा यहां पर क्या एक्सपेक्ट कर सकते कि आपकी कटफ क्या जा सकती है ठीक है तो वीडियो स्टाट करने से पहले आप लोगों मैं यहां पर बता देना चाहता हुँ कि जो लोग जो भी ठीक है जो भी एक अगर माकसा ला रहे है ठीक है अगर उनका 60 में अगर minimum 30 भी आ जाते हैं या 25 से लेकर 30 के विच्व में भी आते हैं तो definitely यहां पर selection होगा यह तो रहा maximum जो जिनका मास है वो तो श्योर है तो उनके लिए ज्यादा कुछ नहीं करना है बस इंटर्व्यू प्लस डेमो में आपकी कम सेगा मास आज जाने चाहिए 20 से लेकर 30 के विच में कोई भी मास आते हैं definitely आपके यहां पर maximum मास वाले के लिए हो जाएगा यहां पर बात करेंगे क्या कटफ रह सकता है उसके बारे में कि ठीक है जो लोग का maximum नहीं है अगर उनका एक सकता है और कैसे उनका सेलेक्शन हो सकता है तो देखिए अगर मैं बात करूं कि आप सभी को पता कि इस लेवर से चंज हुआ पला साथ ही साथ यहां पर आपका जो नंबर मार्स जोगे 180 कोशन यहां पर होगे 180 मास के एकजाम हो रहे है ठीक है इस बार 180 मास के एकजाम हो रह ठीक है यहां पर देख सकते 150 पर जो कटब बनी थी वह कुछ इस प्रकार रहा जैसे कि अगर मैं मैंत की बात कर तो 85 रहा फर्स्ट हाइस दूसागर हाइस में बात करूं 83 रहा आपका साइंस का उसके बाद देखिए हिंदी का 74 रहा सस्ट का 79 इंग्लिस का 78 और आपका संस् बात करूं दोनों में बहुंच जाज आज डिफॉर्सेजिश नहीं थे तो रहा हो वर मैं बात करूं ओवरॉल यहां पर पिछले बार की यह सिनयर्यों पर कर शेक्ट को अलग होगा तो यहाँ पर मैं बात करूं जेकर आ रहे होंगे तो आपका फैनल बन सकता है वो अगर आप 136 या 136 के आज पास ठीक है 2-3 मास कम ज्यादा करके अगर आ रहे होंगे तब है कि आपका इंटर्वी प्लस डेमो मिलाकर आपको यहां पर जो 30-30 मास के हैं उसमें आपको कम से कम आपको कम से कम 30 तो लाने ठीक है यह मिनिम्मम तो आपको 30 तो मिलता है कम से कम 25 तो मिल जाएगा लेकिन मैंकि मैं बात कर तो 50 प्लस बहुत रेर वाले को मिलते हैं लेकिन 50 तो तो 30-50 के बीच में उनको जो है इंटर्वीव में 30-50 मास के बीच में मिली जाता है ना 5-50 के बीच में आपको मास मिल जाते तो 136 वाले है तो यहां से एं एक तो 3126 पर कहनें के मदले कि अंपर कि ब्लाब ग 2.0 अंध्री कालिंग होगा मेरेट युडृ कॉलिंग प्लार्ण के बाद करता है यह ईंतर्वीव में कैसा आपका जा रहा है तब करेगा कि आपका इंटर्वी में कितना स्कोर आ रहा है तो यह वह डेफिनिट वह आपका जो है डिसाइड करेगा ठीक है अगर मैं बात करें है यह EWS का ठीक है इस पर से इतना बन रहा है आप प्लस आपकी जो हैं इंटर्विव में आपको 30 प्लस या 30 के आसपास में मिले तो डेफिनिटी आपकी सेलेक्शन ओने निश्य थे और फैनल मेरिट इस बार जो बनने वाली है आपका जो वेटेज होगा सत्यर और तीस का अनुपाद होगा और अगर मैं पिछले बार के मैं बात करो ब्यांब तरो फानल सो मेरित मने तो कुल मिला कर आपको इंटर्विव टीकर है रीते हैं मैं बात करो प्रिटेंट प्लस अगर इंटर्वीव की मैं बात करूं प्लस इंटर्वीव और डेमो की बात करूं अगर इसमें कुल मिलाकर आपको 62 से लेकर 75% के बीच में मास्वारा है मिन्सकी मिलम आपका एस्टी कटिगरी वाली 62 और मैस्फेंट्यव प्रसेंट जर्ण कटिगरी वाले डेफिनेयों स्रेक्शन बन सकता है आपका हें नहीं के बात करूं तो यहां पर जर्रल 122 EWS 122, OBC 149, SC 115 और ST 110 और पिछली बार कि आप सिनारीरो देख सकते कि क्या था घटफ ठीक्या साइंस वाले के मैं बात करूँ तो जनरल कटेकरी 134, EWS 131, OBC 128, SC 112 और ST 108 और पिछली बार कि आप कटेकरी देख सकते कि क्या रहा था साइस्ट के मैं बात करूँ जनरल कटेकरी 130, EWS 127, OBC 124, SC 110, ST 106 और पिछली बार की कटफ आप देख सकते कि क्या रहा था साइस्ट करूँ जनरल कटेकरी 122, EWS 120, OBC 114, SC 105 और 102 आपका ST कटेकरी ठीक है तो कुल मिलाकर यहां पर आपकी जो भी मास बर रहे ठीक है जो भी मास बर रहे आपको रिटेन प्लस इंटर्विव इंटर्विव मिलाकर यहां पर बनने वाले मास तो कुल मिलाकर यहां पर देख लीजएगा आपका इतना मास आ रहा है अभी मैंने बता है कि इंटर्विव के लिए आनष ज्यादा मैक्सिंव माम मीनिमम ठीक है वीच कटेगणी वाले लेकिन जीनका मैक्सिमम हैं जीनका मैक्सिमम वहोण स्योर रहेंगे हुंक्थ इंटर्विव में माहना नहीं भी रहेगा क्यों एर आपको तो आपके जो परसेंटेश हो बनेंगे सतर और तीस के वेटेश के एकॉर्डिंग आपका बन जाएगा ना चलिए यह तो होगी आपका टीजटी वाले के लिए अगर मैं बात कुरूं यहां पर मैं पहले फानल मेरिट में पता दो इसमें भी सतर और तीस का विटेश होगा और मिनियूम 62% स्टी के टेगरी और सेवंटीफाइब जो है आपका जनरन के अगर इसके बीच में लाइक करेगा आपका प्रसेंटाल लाइक करेगा डिफिनिटल यहां ब्लसुदे करेगर है इंगलीज सब्जेक्ट की में बात करते हूं टेकरी 132Sn सब्जक्यरं रहने 30 OBC 128 SC 122 और ST 118 हिंदी की मैं बात करूँ तो जनरल 135 EWS 133 OBC 131 SC 125 ST 120 physics की मैं बात करूँ तो यहां पर physics हो गया आपका आपका यह जो मैं circle कर रहा हूँ physics हो गया आपका उसका बाद economics हो गया फिर आपका जियोग्रफी हो गया और यह computer science यह जो इससे चार सब्जेक्ट है यह जो चार सब्जेक्ट मैं यहां पर देखा रखा है इसकी जो कम जाती है इस बार भी कम जाएगी ठीक है तो फिजेक्स 112 जनरल EWS 110 सब्सक्राइब कर देखा है अगर मैं बात करूं यहां पर economics की मैं बात करूं तो जनरल करेंड एटीं EWS 116 OVC 114 SC 108 और ST 104 commerce की मैं बात करूं यहां पर commerce 130 general 128 EWS 126 OVC 120 SC और 114 ST category वाले होंगे ठीक है मैं इसकी मैं बात करूं तो मैंस भी यहां पर cut-off इसकी कम रहती math वाले भी जो मैंस से हैं उनका भी जो है cut-off कम रहेगा जैसे general 120 EWS 118 OVC 116 SC 112 ST 106 बायो की मैं बात करूं बायो general category 131 EWS 129 OVC 127 121 SC और ST 115 हिस्टेक मैं बात करूं 122 जनरल करेंगर 120 EWS OVC 118 113 ST SC और ST आपका 109 जोग्राफी के मैं बात करूं जनरल करेंगर 110 EWS 18 108 OVC 106 SC 103 और 100 ST केटिगरी ठीक है वही बात करूं मैं computer science की मैं बात करूं यहां पर 106 104 EWS 182 OVC 100 SC और ST 96 तो यह हो गया आपका एवरेज ठीक है एक एवरेज कटव कि जिसका ना जिनका यहां पर इतने मास पर भी पचास के बीच में आपका इंटर्व्य मास आ रहा है इंको लेकर यहां पर 30 से आपके 40 के बीच मास लाइक करेंगा डिफिनेटली आपर मिलित बन जाएगा और जिनका maximum marks है ठीक जिनका इसमें भी maximum marks है सपुच कि जिनका 150 प्लास होगा वो देफिनेटली यहां पर इंटर्व्य में भी बहुत कम marks भी रहेगा मिन्स की 20 से लेकर 30 की वीच में को भी marks रहेगा तो तब भी इनका हो जाएगा अब ऐसा लिए कि एकर 150 है और इंटर्व्य में बहुत ही खराब सिच्वेशन अगर आपका रहता है तब भी यहां पर स्लेक्शन से बाहर हो सकते हैं ऐसा लिए कि सिर्फ डिपेंड करेंगा डिटेंड प्लस इंटर्व्य में आपके इच्व मास होते हुए भी आप डिश्क्वालिफाय हो सकता है या फिर आपके यहां पर ऐसा भी हो सकता इस वीडियो का यहां पर प्याइटी के बार में आप अच्छे से जान ले कि क्या रह सकता है तो चली देखते प्याटी का क्या कटाफ रहेगा तो आप सभी पता होना चींच कि यहां पर जो वेटेज बनता है वह सतर ठीक है 70 और 30 परसंट आपको रिटेंड में लाना होता तो सब्सक्राइब जाते हैं जिए धर होता है यह तो पता है 50% लाना होता है इसमें कम से कम ठीक है और इंटर्विव प्लस डेम जहां 30-30 मार्स को अथा तको 70 साथ मार्स गोंगे आ जहां पर 30% आपको लाना होगा अब यहां पर बात करेंगे कैसे आप इसमें माकिंद लायाँंगे और कितना मांस कहां से लेकर आएंगे इंडिटेल में लेकर आए और इंटर्वी में कितना ले मार्ण्ट का हुआ 70% लाना है जूसमें कि जनरल कटेगरी कर मैं बात करो इस बार इस बार कि बात करूं कि 180 मार्ण्ट है तो अगर जनरल कर कर डिगर वन फोर्टी मास लेकर आ रहे हैं तो 180 में कितनों का परसंट बन रहा है 77.7% यहां पर इनका मास आ रहा है लेकिन जब हम भी इसका 70% निकालेंगे 77.7% का भी 70% निकालते हैं तो जो आएगा आपका आपका जो परसेंटाइल आ रहा है वो 53.9% आ रहा है यह होगी आपका रिटेंड का मास अब मैं बात करेंस कि यहाँ पर इंटर्वीव जो कि 30-30 का होथा 60 मास जिसमें 30% आना है जहां पर अगर इंटर्वी में अगर मैं बात करूं इंटर्वी में 30 आ सकता है 40 और 50 ठीक है 30-40-50 30 से 50 के भीचे में आपके मास बनते हैं यह तो किसी का भी अगर 32 आ सकता है किनीगा 36 38 40 42 45 46 इससे लेकर 50 तक जाता है कि कम से कम आपको 30 तो मिल ले हैंfront मिल ले ही 50 प्लस बहुत रेर में जाता है बहुत कम ही लोग का ऐसा है कि 52 जाता है ओड़ अगर मैं बात कुग रहे हैं 60 में वो 66.6% बर रहे हैं अब आपका इसका 30% जब लिंक आ लेंगे तो आपका मार्क्स आरा इंटर्वी में 19.88% ठीक है तो आपका यह जो रेटेल वाला हो गया 53.9% प्लस आपका 19.88% होगे इंटर्वी वाला जब दोनों को आप एड करते हैं ठीक है दोनों को आप अगर सम करते हैं आपका यहां पर बनता है 73.89% 73.89% यहां से आपका फाइनल जो है कटफ फाइनल मेरिट आपका यहां पर स्लेक्शन हो जाएगे नमाज में क्योंकि अगर आप देखिएगा पिछले बार का जो प्याटी फाइनल कटफ गया था 2018 में वह 69 दसमलब 69.7% गया था इस बार आप मानके चलिए कि बहुत ज्यादा नहीं OBC और जनरल कटेगरी के बीच में ही मार्स जो होगा लाई करेगा अगर वह 135 मार्स लेकर आते हैं 180 में ठीक है उनका प्रसंटायल यहां पर बनेगा 75% ठीक 75% का 70% निकालते हैं 70% निकाल रहे तो 52.5% आपका आरा है मार्स ठीक है चलिए अब आपके 60% ठीक है 60% का अगर आप 30% निकालते हैं तो 18% आता है फिर से आपको इन दोनों को सम जब करेंगे तो आपका जो मार्स बन करा रहा है वो है 70.5% ठीक है तो यहां पे भी आपका फाइनल सेलेक्शन यहां पे हो जाएगा आसानी से ठीक है अगर यहां पे जनरल कटेगरी व इंटर्वी में कितना देख आना होगा यहां पे आप 30 भी लेकर आएंगे तो भी बात बनेगा तो कुल मिलावज देखेंगे और बैलंस करना हो गाँ अगर आप सकता है 70 plus से तो definitely general OBC आप यहाँ पर clear कर पाएंगे ठीक है ऐसा रही कि अगर 135 तो 135 भी नहीं 135 बगत से ज़्याद अगर लेकर आ रहे तो यहाँ पर obvious सी बात है कि आपका जो interview है कम भी लेकर आते 32 33 भी लेकर आते तो भी यहाँ पर बात बनेगा अगर आप करीब करीब लेकर चले जाते आपका score आता है तो ठीक है अब आते में बात करूं अगर उनको आ रहा है ठीक है अगर माल यह 130 की नहीं का मास आता है रिटेंड में तो 72.2 परसंट का मास यह बन रहा है और इसका 70 परसंट आप कालतें तो 50.54 ठीक है 50.54 परसंट आपका यह मास इनको रिटेम में कितना लाना होला है सब इंटर्वी में कितना मास लेकर आना होगा ठीक है ठीक है ठाटीयट मास अगर लेकर आना यह ठीक अगर को सम करते हैं तो आपका जो मास बनके आता है वो 69.5 परसंट आता है अगर पिछली बार के अगर देखें कटफ देखें वाले तो 67.63 परसंट गया था आपका फानल में जो बना तो आपका आ रहा है अगया अगर कहीं 120 आ गया मास तो आपको इंटर्वी में आपको ज्यादा लेकर आना होगा अगर यहां पर ओविसी कटेग्री वन 30 से एभब ले गया है तो यहां पर आपको इंटर्वी म में कम भी रहेगा तो भी चलेगा 36 भी रहेगा 34 भी उड़ाएगा तब भी चलेगा 130 प्लस लेकर आते हैं तो ठीक चले इससी कटेग्री के अगर मैं बात को यहां पर अगर वह 120 लेकर आ रहा है तो उनका जो परसंट बन रहा है यहां 180 में 66.66 परसंट लेकिन इसका अगर 70 प्रतिसand निकालते हैं अप तो इसका अगर 70 परसंट निकालते हैं तो क्या बने का 60 46.66 परसंट आपका मास आ रहा है तो यहां पे अगर उनको इंटरव्य में कितना लेकर आका आना होगा लेकिन अगर आप इसकी 30% इसका निकालते हैं तो कितना आ रहा है आपका 19.88% यानि कि आपका जो final जो result वालेगा वो 66.64% आपका महा से आ रहा होगा और अगर पिछली बार की तुलना करें गया तो 62. कितना गया था आपका 2% गया था cut-up final ठीक है final cut-up 66.2% गया था और यहाँ पर 66.2% इस पर 6.4 अगर आ जाता है तो डिफिनल्ट आपका यहाँ से लेक्शन हो जाता है अगर एस्षी वाले अगर 120 से ज़्यादा अगर ले आते हैं अगर यहाँ पर 120 से ज़्यादा आप ले आते चाहे वह इंटर्व्य में जादा लाकर या रीटेन में जादा लाकर कहीं पर भी आपको बैलनस करके आपको यह percent जो है cut-off clear करना होगा तब इसित कटिगरी की मैं बात करूं तो कटेगरी में देख सकते हैं यहाँ पे 110 एकसू एक तोश्कषट पॉइंट 117 एक सफफ प्रीश्त आपका बर रहे है अगर मैं बाद कुए यहाँ पी तोटल इसके अधर हो यहाँ बहुत ना हमें अरज में वह घत्का QR क count इसका निकालते हैं 70 का तो 21 अगर दोनों को एड करते हैं इन दोनों को एड करते हैं तो यहां पे जो कटव बनेगा यहां देखेजी एसी कडिगरी 110 लेकर आ रहे हैं ठीक है अगर वह 110 लेकर आ रहे हैं परीन के में आउट अफ वसितासं बना आ आ के से हमद्यापट अगर धार्षार अगर मांच बूंपर कट देखेज औरन परषार अकर दोननों को यह दोन हो बनेगा 63.77% बन रहा है और जो कि पिछली बार का cut off क्या था 62.1% तो यहां से आपका final merit बन जाएगा आप देख से तो कि पिछली बार की तोना में थोड़े जादे रहेंगे और इतना लेकर आते हैं तो बात बन जाएगा तो कुल मिलाकर आपको कहले कहीं यहां पर balance करना अगर अगर return की में बात कुणूं यहां भी return देख लिजे अगर इस्ती कटेगरी 120 लेकर आ रहें तो जाड़ से बात ही इंटर्व्य प्लस डेमो में आपको ज्यादा नहीं लेकर आना को आप यहां पर अगर अगर 38 के आसपास भी लेकर आते तब भी आपका फाइनल आपको कुल मिलाकर कहने का मंता आपको जो है cut-up 64 के अरॉंड लेकर आ रहा होगा अगर 64 के अरॉंड लेकर आ रहे है रिटेन प्लस इंटर्व्य मिलाकर डेफिनेटली आपके सेलेक्शन हो जाएगा तो वेटर्ज जो होता है 70 और 30 का वेटर्ज होता है डिटेन 180 सबार का है आप सभी को पता होना चीव फिड़से में बता रहा है पिशली बार 150 का था और देख सकते हैं कि जंडरल हो गया O, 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 ST हो गया स्य को सकते हैं कि का कत एक सेले क्ड़ के ख़्याई ऐसे सबार 5 5 थेसे सबस., रह सकता है तो इसबस चघए हैं कि अब तो आपको मैंने को के बारे में बताएं गभार 2004 अभर 2022 नहीं के लिए यहjang को फूलीन आपयों में आपको 3ượng के डेफिनेटलि यहां से सेलेक्षन हो जाएगा ठीक है तो रिटेन पर अच्छे फोकुस करें मिन्स की कल्कुल मिलाकर रिटेन में अच्छे अगर आप मांस लेकर आते हैं तो कहीं है कि आप यहां से आप निश्चिंत रहेंगे कि आपके इंटर्व्यों में ज्यादा मस नहीं डेवों में बहुत ज्यादा फाइट करना होगा और मैं समझता नहीं कि यहां पर की जिन ओड़ाफ सिष्टी में 50 से ज्यादा मिलता है बहुत रेल किस में 50 प्लस जाता है ठीक है तो 60 में आप मानके चली कि 60 में आपको 30 से लेकर 30 से लेकर 50 के आस पास में स्कोर मिलता है त ठीक है तो गाइस बस इस वीडियो में ताहिए रखेंगे और शुले नेक्ट वीडियो में मिलेंगे कुछ नए टॉपिक के साथ थांक्यू फेरे मच